जिला मुख्यालय के हरदासपुरा में एक बच्चे को पागल कुट्टे द्वारा काटे जाने के बाद बच्चे को उपचार के लिए मेजिकल कॉलेज टांडा रैफर कर दिया गया है। इसको नौचने लगा। इस बीच वहां से गुजर रहे एक टिप पर चालक ने रुक कर बच्चे को बचाने का प्रयास किया। वहीं हमलावर हुआ कुट्टा तब तक भाग गया। मिली जानकारी के अनुसार रुक्त बच्चे को प्राथमिक उपचार के बाद मेजिकल कॉलेज टांडा रैफर कर दिया गया है। इस पूरे मामले सिक्षेत्र की लोगों में दहशत का माहौल है तथा लोग बच्चों को घर से निकलने पर डर महसूस कर रहे हैं। यहां बताते चले कि देश भर में कुत्तों को जहर देने पर प्रतिबंध है तो फिर सवाल यह कि आम लोगों की सुरक्षा कैसे हो। इस संदर्भ में पशुपालन विभाग के अनुसार एक कुतिया के पागल होने की सूचना मिलने के बाद नगर परिशत चम्रा को कुतियां को दस दिन तक बांध कर रखने के निर्देश दिये गए हैं। वहीं विभाग के चिकित्सक को भी भेजा गया था। ब्यूरो रिपोर्ट हिमाचल टॉप नियूस।